नमस्कार साथियों। Elan vital Sumedha Kataria talks की ऊर्जा अपरिमित श्रृंखला की 26वीं कड़ी को छेड़ते हुए काफ़ी सहमापन सा महसूस हो रहा है, क्योंकि हमारी ऊर्जा पे कोई पूर्ण ग्रहण लगा सकता है तो है डर, भय, FEAR. यह मन का नकारात्मक भाव है। यह बेहद अप्रिय भावना भी कही जाती है। सच ये भी है कि यदि जीवन में किसी तरह का डर ना हो तो बहुत केओस हो जाएगा। निर्भय होके लापरवाही ही नहीं, गैर जिम्मेवारी से व्यवहार करने की प्रवृत्ति भी होती है। किसी न किसी रूप में सभी को प्रभावित करने वाले डर, भय की ही चर्चा करेंगे आज। कहीं ऐसा ना हो जाए। अगर ऐसा हुआ तो क्या होगा? हमारी ज़िंदगी के सारे डर इन्हीं सवालों के इर्द गिर्द घूमते रहते हैं। इन सवालों के मूल में है अपेक्षा। अभीष्ट की सिद्धि ना हुई तो क्या होगा? अनिष्ट ने आ घेरा तो क्या होगा? डर कुछ भी हो सकता है। करियर से जुड़ा, सेहत से जुड़ा, सुरक्षा से जुड़ा, और जितने लोग उतनी कहानियाँ व उतने ही डर के अलग अलग कारण। सायों से भी डर जाते हैं कैसे कैसे लोग, जीते जी ही मर जाते हैं कैसे कैसे लोग। डर का आभास बच्चे को नहीं होता, और जैसे जैसे वो बड़ा होता है कंडीशनिंग से उपजता है डर। अंधेरा, अकेलापन, खतरा, प्रारंभिक अवस्थाएँ होती हैं डर की। जैसे जैसे बड़े होते जाते हैं हम अपने परिवेश और उसकी विसंगतियों से वाबस्ता होने लगते हैं तो निकल के आते हैं और डर, गरीबी और अभाव का डर, मान, इज्जत, सामाजिक प्रतिष्ठा खोने का डर, आर्थिक विषमताओं, दबावों का डर, बीमारी, मानसिक तकलीफ या सबसे बड़ा मृत्यु का डर। डर से जुड़ा है कुछ खोने का भाव। प्यार की खूबसूरती के साथ तो निरंतर जुड़ा रहता है डर। भय बिन होत न प्रीत। जनरेशंस के साथ कई डर खत्म हो जाते हैं तो असल गैप निकल के आता है। माँ बाप नाराज ना हो जाएँ, हम कहीं उनकी नजरों में गिर ना जाएँ। घर में बड़ों की उपस्थिति भर से सम्मानपूर्ण डर कि कुछ बुरा ना लग जाए हमारे व्यवहार से। बुजुर्गों की आँखों का कहीं मूक आहतपन न देखना पड़े, माँ के कहीं आँसू न निकल आए, पिता की डांट का डर, परिजनों कहीं ऐसा ना हो कि कुछ कहें ही ना, उनके आहत होने पे मौन का डर। वक्त के साथ डाइल्यूट हो जाते हैं शायद ये डर। एग्ज़ाम के दिनों में बच्चों में भय का होना बहुत स्वाभाविक है। लगभग प्रत्येक स्टूडेंट इस भय से होकर गुजरता है। यह डर का पॉजिटिव पहलू है, जो और अच्छा करने के लिए प्रेरित करता है। स्टेज फियर, पब्लिक स्पीकिंग का डर आम पाया जाता है। वैसे तो कहते हैं डर देवी देवताओं में भी पाया जाता है, आसुरी शक्तियों की उन पर जीत का। डर मनुष्य की एक मानसिक दशा का नाम है, जो अभ्यास के द्वारा नियंत्रित भी किया जा सकता है तथा उसे एक सही दिशा भी दी जा सकती है। जीवन में डर का महत्वपूर्ण स्थान है। यदि कुछ लोग गरीब तथा कुछ अमीर बनते हैं तो इसमें भी भय की अहम भूमिका होती है। किसी क्षेत्र विशेष में व्यक्ति की उपलब्धि की संभावनाओं को समाप्त करने के लिए भय को अहम माना गया है। मानव को तर्क एवं विवेक सम्मत प्राणी माना गया है। डर इंसान की तर्क करने की शक्ति को निष्प्रभावी बना देता है। साथ ही साथ उसकी क्रिएटिविटी तथा पॉजिटिव विजुलाइज करने की शक्ति को भी क्षीण कर देता है। इनिशिएटिव लेने, इनोवेटिव काम का जोखिम उठाने से भी रोकता है तथा उसके उद्देश्यों को वेग और अनिश्चित बना देता है। पब्लिक सर्विसेज में ऐसे डर का अस्तित्व कहीं जनहित को कुप्रभावित करता है। बहुत करेज ऑफ कन्विक्शन चाहिए होती है ठोस पॉजिटिव सामाजिक लीडरशिप प्रदान करने के लिए, जिसमें डर या भीरुपन बाधक बनते हैं। डर में जीने की आदत सेल्फ कंट्रोल पे बुरा असर डालती है। भय की वजह से स्पष्ट चिंतन की संभावनाएँ कम हो जाती हैं तथा पुख्ता विल या डिटर्मिनेशन नहीं उपजने पाता और महत्वाकांक्षा भी शून्य हो जाती है। यदि हम किसी से सवाल करें कि आपको सबसे अधिक डर किससे लगता है, तो अधिकतर लोगों का यही जवाब होगा, किसी से भी नहीं। मगर यह जवाब शायद सही नहीं होता, या यूँ कहें किसी भी व्यक्ति के जीवन की सच्चाइयों से मेल खाता हुआ नहीं होता है। हर कोई किसी न किसी तरह के शारीरिक, मानसिक या आध्यात्मिक डर के बंधन में जकड़े रहता है। हर कोई व्यक्ति किसी डर की उपस्थिति के चलते कई प्रकार के संघर्ष या चुनौतियों का सामना कर रहा होता है। जीवन में डर का भाव इतना गहरा एवं सूक्ष्म होता है कि व्यक्ति इसकी उपस्थिति को पहचान भी नहीं पाता कभी-कभी, पर उसके स्वभाव, क्रिएटिविटी, व्यवहार, सामाजिकता पे इसका असर सीधे तौर पे महसूस होता है। रिश्तों में अलग होने का डर कि ऐसा न हो कि बिछड़ के मिलने की राह ही न पाएँ।
साथियों, हम भूल जाते हैं कि नेगेटिव सोचकर, डर को आधार देकर हम लॉ ऑफ अट्रैक्शन अप्लाई कर रहे हैं, जिससे वैसा होने की संभावनाएं बहुत बढ़ जाती हैं जिस भी स्थिति को लेकर हमें डर होता है। डर की आध्यात्मिक नेचर भी होती है। मोहे डर रहे उस दिन का, एक दिन साई तुझे पकड़, मंगवे लेखा दिन दिन का। कहत कबीर सुनो भाई साधो, मोहे डर रहे उस दिन का। डर को अगर सही समय रहते हैंडल ना किया जाए तो वो फोबिया बन सकता है, जो एक प्रकार का मनोविकार है, जिसमें व्यक्ति को विशेष वस्तुओं, परिस्थितियों या क्रियाओं से डर लगने लगता है। उनकी उपस्थिति में घबराहट होती है, जबकि वे चीजें उस वक्त खतरनाक नहीं होती हैं। यह एक प्रकार की चिंता की बीमारी है। इस बीमारी में पीड़ित व्यक्ति को हल्के अनमनेपन से लेकर डर के खतरनाक दौरे तक पड़ सकते हैं। फोबिया की स्थिति में व्यक्ति का ध्यान कुछ एक लक्षणों पर केंद्रित हो सकता है, जैसे दिल का जोर जोर धड़कना या बेहोशी महसूस होना। इन लक्षणों से जुड़े होते हुए कुछ डर हैं, जैसे मर जाने का भय, अपने ऊपर नियंत्रण खो देने या अनहोनी का डर। व्यक्ति को यह पता रहता है कि उसके डर का कोई लॉजिकल बेसिस नहीं है, फिर भी वह उसे नियंत्रित नहीं कर पाता। इस कारण उसकी परेशानी और बढ़ जाती है। ऐसे में एस्केपिस्ट टेंडेंसी हो जाती है, जो समाधान नहीं होने देती समस्या का। आम फोबिया है ऊंचाइयों का डर, पानी का डर, बंद स्पेसेस जैसे लिफ्ट या एयरक्राफ्ट का डर। वास्तव में डर यूनिवर्सल बायोकेमिकल रिस्पॉन्स से संबद्ध है, जो PTSD, post traumatic stress disorder का कारण बनता है। शारीरिक स्तर पर पसीना आना, चेस्ट पेन, मुंह सूखना, नौसिया, अपसेट स्टमक, दिल की धड़कन तेज होना, कंपकपी छूटना, सांस असंयत हो जाना डर की अवस्था को दर्शाता है। डर चिंता को जन्म देता है और इमोशनली डिस्टर्ब कर देता है, जिससे उपजता है गुस्सा, नफरत, घृणा, उदासी। एक बार हम सोच लें कि ज्यादा से ज्यादा क्या होगा, तो देखना डर भी डर जाएगा हमारी संकल्प शक्ति से, फॉर श्योर। कुछ लोग खतरों से खेलने का शौक रखते हैं, उन्हें एड्रेनलिन सीकर्स कहा जाता है। कुछ हर हाल में भय की स्थिति से बचना चाहते हैं, कम वॉट में। सबसे बड़ा सवाल ये है कि क्या सचमुच वो चीज या स्थिति इतना डरने लायक है जिनसे हम इतना डरते हैं?
हम कल्पना में अधिक मरते हैं, जितना शायद सच्चाई सामने आने पे नहीं होगा। कैसे कम किया जाए डर को? बहुत ज़रूरी है इसका सामना करना, जानना पूरी तरह से डर की नेचर, पास्ट बैगेज को हटाना निहायत ज़रूरी है ताकि वर्तमान हमारा डर ग्रसित न रहे। कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी अगर मैं ये कहूँ कि मुख्यतः हमारी तमाम चॉइसेस दो ही भावों से उपजती हैं, या प्यार या डर की वजह से। एक बार हम जागरूक होके सींगों से पकड़ के डर का सामना कर लेते हैं हिम्मत से, तो डर भी हिम्मत छोड़ देता है, कमजोर पड़ जाता है। एक बार अपने डर के सामने खड़े होके सामना कर लें तो डर की भी हवा निकल जाती है। मुझे पानी से बहुत डर लगता था, पर मैंने स्कूबा डाइविंग की, समंदर के ऊपर पैराग्लाइडिंग की। सच, वो अनुभव इतना एम्पावरिंग था, सशक्त करने वाला, जैसे किला फतह कर लिया हो मैंने। डर को पैसिव रेजिस्टेंस नहीं, एक्टिव इंटरवेंशन के साथ हैंडल करने की ज़रूरत होती है। डिटर्मिन्ड होके ठान लें कि हो जाए जो होना है, तो डर की भी सिट्टी पिट्टी गुम हो जाएगी। कॉमन असूल है दुनिया का, हम जिससे जितना दबते हैं वो उतना दबाता है, इसलिए डर से नहीं डरना हमें। जैसे हम कॉकरोच या चूहे से डरते हैं, हम भूल जाते हैं कि वास्तविक रूप में वो भी हमारे से ज़्यादा डर रहा होता। इन ए लाइटर वेन, डर हमारे वजन की तरह होता है, उतना ही बढ़ता जाता है जितना हम इजाज़त देते हैं, और इसे वेट की तरह ही डेली बेसिस पे टैकल करना चाहिए, क्योंकि डर का उपजना पनपना हमारी रजामंदी के साथ होता है, तो इसे हम मन बना के हटा भी सकते हैं, कम भी कर सकते हैं। कब तक रहूं मैं खौफजदा अपने आप से, एक दिन निकल ना जाऊं जरा अपने आप से। डॉक्टर क्रिस्टन बर्नार्ड, जिन्होंने पहला हार्ट ट्रांसप्लांट ऑपरेशन किया, तो ऑपरेशन से पूर्व अकेले बैठे वो थोड़ा भयभीत हो गए, दुविधा में आ गए कि अगर वो व्यक्ति जिसे वो ऑपरेट करने जा रहे हैं, अगर उसकी जान चली गई तो, वो असफल रहे तो। तभी उनके सहायक ने नॉक किया और कहा, शैल वी गो डॉक्टर? तो एकदम उठे और चल दिए ओटी। कल्पना कीजिए, यदि उन्होंने डर के आगे हार मान ली होती तो आज जो क्रांतिकारी परिवर्तन हार्ट ट्रांसप्लांटेशन की वजह से मानव जीवन में आया है, वो संभव ना होता।
साथियों, डर की वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी चार हर्ट्स होती है, यानी हमारी ऊर्जा का ग्राफ धराशायी हो जाता है डर के आगे। निरंतर किसी ना किसी डर में जीना हमारी ऊर्जा के लिए टॉक्सिक है, जहर है, क्षीण कर देता है हमारी ऊर्जा को, कमजोर कर देता है हमारी अच्छाई को, हमें सर्वश्रेष्ठ होने से रोकता है। डर उस स्थिति का उदाहरण भी है जिससे साहस का उदय संभव होता है। प्रेयर और सरेंडर के साथ साथ जरूरी है active will to overcome fear, जो सुलभ करते हैं डर पे विजय और प्रशस्त कर सकते हैं जीवन की पूर्णता का मार्ग, यानी निडर होके खुशी और आनंद में जीना। So fear no more the heat of the sun nor winter's furious rages. साथियों, भगवत गीता के दो शब्द मां शुचः, डरो मत, कि हम गांठ बांध लें ताकि हम भी कर सकें युद्धाय कृत निश्चय। अपने कमेंट्स से जरूर अवगत करवाइएगा। जल्द ही फिर मिलेंगे। जय हिंद।